कुत्ता भगाया।
इस वक्त हम मौजूद हैं शहर के जानराय टोरिया पर। जानराय टोरिया पर इक्यावन फीट की मूर्ति की अष्ट धातु की मूर्ति का जो निर्माण कार्य है वह प्रारंभ हो चुका है, जिसको लेकर आज आहुति भी डाली गई है, जिसमें कई समाज सेवी लोग भी और जनप्रतिनिधि लोग भी यहाँ पर मौजूद रहे। हमारे साथ मौजूद हैं जानराय टोरिया के महंत श्री भगवान दास सिंगारी जी। इनसे हम पूछेंगे किस तरह की ये मूर्ति का निर्माण कार्य किया जा रहा है, क्या संकल्प है इसके पीछे। जी।
जय श्री सीताराम सबको। यह हनुमान जी की प्रतिमा इक्यावन फुट की अष्टधातु से जो आजानभूत सरकार प्रांगण छतरपुर में होने जा रहा है, इसका एक राम जी से जुड़ा हुआ रिश्ता है अयोध्या से। और यह मंदिर राम जन्मभूमि निर्मोही अखाड़े से जुड़ा था और कई सैकड़ों वर्ष से ये मंदिर विवादित पड़ा था। हमारे राम को यहाँ का महंत की गद्दी सौंपा तो तब से मंदिर के निर्माण में लगे रहे, लेकिन हमारा भी एक संकल्प था कि मंदिर भव्य और दिव्य बन जाएगा और अयोध्या में राम राजा जिस समय पधारे जाएंगे तो हम अपने छतरपुर की धरती में इक्यावन फुट के अष्टधातु के हनुमान जी महाराज की स्थापना करेंगे। वह अवसर आज मिला। आज से भट्टियाँ चालू हो गईं और हनुमान जी महाराज के अंग का निर्माण चालू हो गया।
किस तरह से ये मूर्ति यहाँ पर स्थापित होगी जो ये पहाड़ देख रहे हैं, किस तरह इसका मुख किस तरफ होगा?
ये ये आप नहीं, ये जो पहाड़ी देख रहे हैं, इस पहाड़ी के ऊपर ये 50 बाई 50 का एक मंच बनेगा और उस मंच के ऊपर इक्यावन फुट के हनुमान जी महाराज की प्रतिमा तैयार होगी, जिनका मुखारबिंद दक्षिण को होगा, क्योंकि दक्षिण में राक्षसों का वास होता है, इसलिए हनुमान जी की प्राण प्रतिष्ठाएं अक्सर दक्षिण मुखी होती हैं। अक्सर कहीं भी देखेंगे आप दक्षिण मुखी होती हैं। और यहाँ तो दक्षिण दिशा में जहाँ मूर्ति पधारने जा रही है, वहाँ से दक्षिण दिशा में आजानभूत सरकार विराजमान है, तो उनकी सेवा में मंदिर प्रांगण के बाहर हनुमान जी महाराज आशीर्वाद देते हुए दक्षिण दिशा को मुखारबिंद किए हुए यानी पधारे जाएंगे। और 2024 के यानी समाप्त होते होते हनुमान जी महाराज की विशाल भव्य प्राण प्रतिष्ठा होगी। उसमें देश के ख्याति प्राप्त जगत गुरु शंकराचार्य, रामानंदाचार्य, रामानुजाचार्य, चारों संप्रदाय के महान संतों का एक एक दिन यहाँ आशीर्वाद देने के लिए आएंगे। ये हमारी हार्दिक इच्छा है और हम सभी महापुरुषों से संपर्क करना अभी से शुरू कर दिए हैं, लेकिन पाँच छः महीने अभी हनुमान जी महाराज को खड़ा होने में लग जाएगा और इसके बाद में ये कार्यक्रम होगा नौ दिवसीय।
तो शहर में जो शिखर है उस शिखर के रूप में ये मूर्ति पूरी तैयार होगी, ये जो दृश्य होगा अपने आप में।
शिखर ये राम जी हैं, यहाँ का ऐतिहासिक हजारों वर्ष प्राचीन मूर्ति है, ये कोई आज की बनाई हुई नहीं है। जिस समय छतरपुर शहर का नामो निशान तक नहीं था, तब इस मंदिर में आजानभूत सरकार स्थापित थे। अब कब स्थापित हुए हैं ये नहीं बता सकते, लेकिन रामायण के प्रमाण के मुताबिक, शास्त्रों के प्रमाण के मुताबिक आजान भुज सरकार थे। और जिस समय खरदूषण को मारने के लिए भगवान ने धनुष बाण उठाया था, उस समय न महारानी जी साथ में थी, न लक्ष्मण जी साथ में थे। और जब खरदूषण को मारा तो देवताओं ने पुष्प वर्षा की और वंदना की। उसमें आता है आजान भुज सरचाप धर संग्राम जित खरदूषणम। लोग कहते हैं कि क्या ये वनगमन का रास्ता है, कोई कहता है नहीं है, लेकिन मैं दावे से, डंके की चोट से कहता हूँ कि यहाँ ये बुंदेलखंड की धरती में सबसे अधिक समय राम जी ने दिया है तो बुंदेलखंड को दिया है। इसमें साढ़े ग्यारह साल अस्थायी रूप से भगवान राम श्री चित्रकूट में वास किए हैं। और जब साढ़े ग्यारह साल वहाँ वास किए हैं तो कहाँ कहाँ नहीं गए होंगे। प्रमाण इसका यहाँ से लगा हुआ पन्ना है। पहले कोई पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़, सागर कोई जिला नहीं था। पहले तो ये बुंदेलखंड धरती थी और इस बुंदेलखंड की धरती में पन्ना जिले में आज भी वो सुतीक्षण आश्रम मौजूद है, जहाँ रामायण का संकेत मिलता है कि सकल मुनिन के आश्रम जाए जाए सुख दीन। भगवान हर ऋषि मुनि के महात्माओं के आश्रम में जाते थे, वो सुतीक्षण आश्रम मौजूद है। और यहाँ से सीधा देखा जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा 50 किलोमीटर की दूरी है सुतीक्षण आश्रम की। तो यहाँ भगवान राम आए हैं और उसी समय का ये दृश्य है कि यहाँ आजान भुज सरकार एकलौते राम जी की मूर्ति स्थापित है। पूरे भारत में कहीं भी राम जी अकेले नहीं हैं, यहाँ अकेले हैं और उन्हीं की सेवा में विशाल हनुमान जी महाराज का पदार्पण हो रहा है, स्थापित।
ये मूर्ति का निर्माण कार्य एक और जहां पूर्ण हो रहा है, तो वहीं कई समाज सेवी हैं जो इसमें विशेष रूप से रुचि लिए हुए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शहर के समाज सेवी राजेंद्र अग्रवाल, जो कई ऐसे सामाजिक कार्य हैं जिन कार्यों में इनके द्वारा बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया गया है और ख़ास करके सनातन के जो धर्म के जो कार्य होते हैं उन कार्यों में इनका विशेष रुचि रहती है। किस तरह से अग्रवाल जी इसमें ये पूरा काम होगा?
आज से इस काम की लोगों से आहुतियाँ डलवाना शुरू कर दिया है। इसमें हम लोगों को बताया गया है, इसमें इस काम में हमें सभी समाजों को, सभी पत्रकारों को, सभी राजनीतिक संगठनों को, सामाजिक धार्मिक संगठनों को, सभी को जोड़ना है और इसमें सबकी भागीदारी सुनिश्चित करना है।
ये कहाँ से कलाकार आए हुए हैं?
ये लोग राजस्थान से हैं और जमील भाई, जमील नाम है, फिरोज खान, फिरोज खान इनका नाम है और इनकी टीम ने ही महाराज छत्रसाल की जो विशाल मूर्ति बनी है उनका निर्माण किया था।
इसका जो पूरा ढांचा है वो किसके द्वारा तैयार किया गया है? क्या दिनेश शर्मा के द्वारा?
ये दिनेश शर्मा जी के द्वारा इसको डिज़ाइन किया गया है,
उसी तर्ज पे बनेगा।
उ, उसी तर्ज पर ये हनुमान जी की प्रतिमा बनेगी।
इसमें जो अष्टधातु जैसे गलाई जानी है, कहाँ से अष्टधातु आएगी, कैसे लोगों को?
ये भक्तों के द्वारा जो जो हम बोल रहे हैं ना, जो सभी समाजों को जोड़ेंगे, तो उन सबसे हम लोग अपील कर रहे हैं कि अपनी चाहे छोटी सी छोटी वस्तु हो वो लाएं और यहाँ पे अपनी स्वयं आकर आहुति दें।
तो ये समाज सेवी हैं और कई ऐसे संगठन के लोग हैं जो यहाँ पर बैठे हुए हैं और कई ऐसे राजनीतिक दल हैं, राजनीतिक दलों के लोग हैं जो यहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ पर ये मूर्ति का जो निर्माण कार्य हो रहा है, इक्यावन फीट की अष्टधातु की मूर्ति का निर्माण कार्य। सबसे विशेष बात यह है कि मुस्लिम समाज के जो कारीगर हैं उनके द्वारा इस मूर्ति का निर्माण कार्य कराया जा रहा है और इक्यावन फीट की ये जो मूर्ति है इसको तैयार करने का इसका जो पूरा स्ट्रक्चर है वह स्ट्रक्चर तैयार करने के लिए छतरपुर के बुंदेलखंड के जाने माने कलाकार पंडित दिनेश शर्मा के द्वारा इस ढांचा को तैयार किया गया है। अब जल्द से जल्द ये संकल्प है यहाँ के समाज सेवियों का कि यह मूर्ति बनकर तैयार हो। पेपर टाइम के लिए विनोद मिश्रा की रिपोर्ट।